सब्सक्राइब कीजिए English Baba यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को टैप करिए साइंस, इंग्लिश और सोशल साइंस की वीडियोस और नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो एवरीवन, तो आज हम आपके अपने English Baba चैनल में पढ़ने वाले हैं cbse class 10th biology का जो चैप्टर है how do organism reproduce का पार्ट 2। अगर अभी तक पार्ट 1 नहीं पढ़ा मेरे भाई तो पढ़ लेना, बहुत बहुत मज़ेदार बनाया था, हंस हंस के पागल हो जाओगे। यहाँ मैंने अपना नंबर दे दिया है eight zero five nine zero four double one four five, you can call me on this number और you can WhatsApp मी, ठीक है। और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो मेरे भाई जल्दी से फॉलो कर लो English Baba डॉट ई बी। इसके साथ साथ आप मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ मेरी आईडी है लखन उपाध्याय के नाम से। तो चलिए, पिछले पार्ट में हमने पढ़ा था कि जो Reproduction है वो दो तरह का होता है, नंबर वन एसेक्सुअल और नंबर 2 सेक्सुअल। एसेक्सुअल में हमने क्या पढ़ा था, जहां दो पेरेंट की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत नहीं है लड़का लड़की पास में आए तभी मामला, तभी लड्डू बटेंगे ना। एसेक्सुअल में in asexual reproduction an organism can reproduce without the involvement of other organism, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं। सेक्सुअल Reproduction में क्या होगा, that means sex is included, ठीक है, मम्मी पापा पास आए और तुम आए, प्यार हुआ इकरार हुआ है। चलो ये हम पिछले वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अब हम यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, types of asexual reproduction. Asexual reproduction के पार्ट्स क्या हैं, क्या है टाइप्स, एक है फिशन, एक है budding, spore formation, fragmentation, regeneration, vegetative propagation. भाई आखिर ये है क्या, एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं फिशन। देखो फिशन का सबसे पहले मतलब समझो मेरे भाई, फिशन का मतलब है डिवीजन या स्प्लिटिंग, यानी किसी चीज का टूटना, ठीक है, जैसे तुम्हारे दिल टूटते हैं आजकल। Usually it takes place in unicellular animals. ज़्यादातर जो फिशन है वो किस में होगा, वो यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म में होगा। और यूनी का मतलब क्या होता है, वन। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर एक सेल होती है या एक ही सेल से सारे काम होते हैं, खाना पीना हगना जाना नहाना धोना, वो सब <laughs> सॉरी नहाना धोना बोल रहा हूँ, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है। तो हम बात कर रहे थे अभी फिशन की। तो फिशन के भी दो पार्ट हैं, बाइनरी फिशन और मल्टीपल फिशन। अब देखो पहले वाले में लिखा हुआ है मेरे भाई बी आई, जब भी आज से लेके मरते दम तक ये वाला वर्ड मिल जाए बाई, तो बाई का मतलब समझ लेना टू। बच्चा कह रहा है कैसे, जैसे बाइस्किल, तो बाइस्किल में क्या होता है, दो साइकिल होते हैं, दो चक्कर होते हैं, तो इसलिए बोलते हैं उसे बाइस्किल, ठीक है। तो बाइस्किल का मतलब जब ऑर्गेनिज्म टू पार्ट्स में डिवाइड करेगा तो, तो उसे बोलेंगे बाइनरी फिशन। और दूसरा है मल्टीपल फिशन, अगर दो या दो से सॉरी दो से ज़्यादा में अगर डिवाइड करेगा तो उसे बोलेंगे मल्टीफिशन, मल्टीपल फिशन। देख लेते हैं जैसे बाइनरी फिशन का यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखो, मान के चलो अमीबा में बाइनरी फिशन हो रहा है, तो एक पेरेंट सेल है, ठीक है, पेरेंट सेल क्या हुआ, साइज में ग्रो हुआ, साइज में ग्रो होते हुए अब जो उसके अंदर जो न्यूक्लियस था वो भी दो पार्ट में डिवाइड हो गया। डिवाइड होने के बाद फाइनली वो ऐसे ऐसे करके अलग होने हैं और फाइनली वो टू डॉटर सेल्स बन जाते हैं। और आगे चल के ये जो डॉटर सेल हैं ये भी मैच्योर अमीबा बनेंगे और आगे चल के इनमें भी इसी तरह से डिवीज़न होगा। तो यहाँ पे एक पेरेंट था और यहाँ पे दो बन गए, अब ये एक से दो हो गए, भैया लड्डू बांट दो, तो ये होगा बाइनरी फिशन। अब हम बात करते हैं मल्टीपल फिशन की। देखो मल्टीपल फिशन का एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। अब यहाँ फर्स्ट डायग्राम देखो, फर्स्ट में ये आपको दिखाई दे रहा है, सेल दिखाई दे रही है, सिस्ट दिखाई दे रहा है, साइटोप्लाज्म दिखाई दे रहा है, न्यूक्लियस डिवाइडेड है। अब अंदर ही अंदर क्या हुआ भाई साहब, many daughter cells produced by fission, अंदर ही अंदर। अब यहाँ पे देखो, सॉरी, इसमें क्या हो रहा था, एक से केवल दो, अंदर ही अंदर जो हुए एक से केवल दो न्यूक्लियस बने, लेकिन यहाँ देखो एक जो न्यूक्लियस है वो कम से कम 10-12 न्यूक्लियस में डिवाइड हो गया। तो बा-, बाद में जब जाके जो डॉटर सेल्स बनेंगी वो भी काफ़ी सारी बनेंगी। So this is called multiple fission, ठीक है। सो अभी तक हमने जो बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ एसेक्सुअल reproduction में, तो फिशन हमने कंप्लीट कर लिया है, वहाँ मैंने रेड टिक लगा दिया है। Now we are going to study budding. अब भाई बडिंग समझ लो, बडिंग से मतलब समझ लेना बड, बडिंग का मतलब क्या है, bud. Budding is a type of asexual reproduction in which a new organism develop from an outgrowth or bud due to cell division at one particular site. बच्चा कह रहा है English Baba इतनी इंग्लिश नहीं आती यार, ढंग से समझा दो देसी अंदाज में अपने, ले भाई दे-, देसी अंदाज में समझ ले। यहाँ पे देखो आपको एक एनिमल दिखाई दे रहा है जिसका नाम है हाइड्रा। अब नीचे से देख रहे हो, उसके नीचे से कुछ निकल रहा है, वो नहीं जो तुम समझ रहे हो, बस हाँ हल्की सी बड निकल रही है, ठीक है। दूसरे डायग्राम में देखो वो जो बड है वो बढ़ रही है, गलत मतलब मत लेना, ठीक है। तीसरे में वो देख रहे हो बड है और ज़्यादा ग्रो कर रही है, और चौथे में वो बड निकल के बिल्कुल वैसा का वैसा डिट्टो एनिमल बन गया। दिस इज कॉल्ड बडिंग, ठीक है। जब reproduction एक बड के थ्रू हुआ, जब नई जनरेशन डेवलप हुई एक बड के थ्रू, दैट इज कॉल्ड, देखो यहाँ लिखा भी हुआ है, these buds develop into tiny individuals. ये जो बड है ये बढ़ते बढ़ते टाइनी, टाइनी का मतलब होता है छोटी, कुछ लोग इसे टिनी पढ़ते हैं, ठीक है, टिनी नहीं होता टाइनी होता है। एंड व्हेन फुली मैच्योर, जब ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाती हैं, detach from the parent body, parent की बॉडी से ये अलग हो जाती हैं। देख रहे हो, पहले धीरे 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 ग्रो किया और लास्ट में ये अलग हो गए। And become new independent individual, और बाद में चल के ये भी बिल्कुल इंडिविजुअल अलग हो जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे भी आपको दिखाई दे रहा है।
टाइनी बम्प अपीयर हुआ हाइड्रा का, फिर हाइड्रा ने डेवलप किया बड, और फिर वो बड ग्रो हो गई, और बाद में जब वो फुली मैच्योर हो गई तो वो डिटैच हो गई। दिस इज कॉल्ड बडिंग, ठीक है। बडिंग हम अब हम देखो यीस्ट में देखो बडिंग यीस्ट में भी हो रही है कैसे, लेकिन जो यीस्ट है उसके अंदर एक बडिंग फॉर्म हुई, ठीक है, बड फॉर्म हुई, साइटोप्लाज्म डिवाइड हुआ, और फिर उसके बाद यहाँ पे भी उसी की तरह न्यू सेल्स बन गई, ठीक है। अब तुम्हारे लिए मेरे भाई एक क्वेश्चन आ रहा है, इस क्वेश्चन का जवाब तुम मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, अगर वीडियो अच्छी तरह से देख रहे हो तभी आंसर दे पाओगे। A feature of reproduction that is common to amoeba, yeast और स्पाइरोगायरा। चाहे, अ, अमीबा में, यीस्ट में और स्पाइरोगायरा में क्या-क्या चीज़ कॉमन है। They reprodu-, they reproduce asexually, they all are unicellular, they reproduce only sexually, they are all multicellular. इसका आंसर तुम मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, मैं नहीं बताऊंगा। दूसरा क्वेश्चन और आ रहा है तुम्हारे लिए, the ability of a cell to divide into several cells. Divide into several, देखो तुम्हें हिंट दे रहा हूं अभी से, सेवरल का मतलब क्या होता है मैं नहीं बताऊंगा भाई, ठीक है। सेवरल अभी मैंने बताया, इसका आंसर तो बहुत आसान है, कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, ठीक है। तो मेरे भाई हमने पढ़ लिया फिशन पढ़ लिया और बडिंग पढ़ लिया, ठीक है। यहाँ मैंने दोनों पे टिक लगा दी, रेड रेड कर दिए। अब हम पढ़ेंगे स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर फॉर्मेशन देख लेते हैं। Spore formation is a method in asexual reproduction, ठीक है भाई, एसेक्सुअल तो हो गई क्योंकि एसेक्सुअल हम पढ़ रहे हैं। Many spores are stored in sacs called sporangia. जो सैक है उसके अंदर काफ़ी सारे जो स्पोर्स हैं वो कलेक्टेड रहते हैं, ठीक है। देख रहे हो, ये पहले ये देखो लेफ्ट वाला, और इसके अंदर छोटे-छोटे ये स्पोर्स दिखाई दे रहे हैं आपको, जैसे वहाँ पे आपको न्यूक्लियस वो डिवाइड हो रहा था, ठीक है। When sporangia burst, minute single celled thin और thick walled structures called spores are obtained. अब देखो माइन्यूट लिख रहा है, माइन्यूट का मतलब होता है छोटे-छोटे। जब ये बस्ट होगा तो इसके अंदर से ये जो छोटे-छोटे स्पोर हैं ये हवा में फैल जाएंगे और निकल जाएंगे। Under suitable conditions they develop into a new plant. और जैसे ही इन्हें सुटेबल कंडीशन मिलेगी ये एक नया प्लांट बना लेंगे। जैसे भैया चैनल को मेरे भाई सब्सक्राइब कर लेना जरूर, तुमसे हाथ जोड़ के विनती है, तुम्हारे लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ। जैसे आपने देखा होगा आपके घर में जो ब्रेड वगैरह जैसी वो बचती है, एक दो दिन सड़ती है तो उस पर स्पोर फॉर्मेशन होने लगता है। देखा होगा आपने, वो ग्रीन ग्रीन सी अजीब सी हो जाती है, बदबू सी भी आने लगती है। सो वो क्या है, वो है स्पोर फॉर्मेशन, ठीक है। तो हमने तीन पढ़ लिए, फिशन, बडिंग और spore formation. Now we are moving on to the fourth one which is fragmentation. अब देखो फ्रेगमेंट का मतलब ही भी, भी टूटना ही है, फ्रेगमेंट के रूप में टूटना। Fragmentation is a type of asexual reproduction in which an organism simply breaks individually pieces at maturity. जी हाँ, देख रहे हो यहाँ पे आपको मैंने दिखाया हुआ है स्पाइरोगायरा।
ठीक है। अब ये जैसे ही मैच्योर होता जा रहा है, मैच्योर होता जा रहा है, दो पार्ट में टूट गया। लेकिन अब इसमें खास बात क्या है, एक पार्ट भी बिल्कुल वैसा ही था और दूसरा पार्ट भी बिल्कुल वैसा ही है, मतलब हर जगह से एक जैसा है, वो टूट गया और आगे Reproduction हो रहा है। अब फ्रेगमेंटेशन को समझाने के लिए आपने देखा होगा रुका हुआ पानी ना हरा हरा सा रहता है, एक तो वो एल्गी की वजह से होता है और एक होता है फ्रेगमेंटेशन स्पायरोगायरा की वजह से, ठीक है। और ये इस तरह से लंबा लंबा स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। Spirogyra undergoes fragmentation which results in many filaments, और जब इसके अंदर फ्रेगमेंटेशन होते हैं तो कई छोटे-छोटे फिलामेंट बन जाते हैं और बाद में चल के ईच फिलामेंट मैच्योर फिलामेंट बन जाता है। I hope कि अब मुझे इसमें ज़्यादा समझाने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देख, दिखे, दिख ही रहा होगा पार्ट वन पार्ट 2 किस तरह से स्टेप्स हो रहे हैं, ठीक है। तो हमने मेरे भाई फिशन पढ़ लिया, बडिंग पढ़ लिया, स्पोर फॉर्मेशन पढ़ लिया, फ्रेगमेंटेशन पढ़ लिया, और अब हम पढ़ने जा रहे हैं रीजनरेशन। रीजनरेशन क्या होता है? रीजनरेशन को सबसे पहले एक, आ, प्लेनेरिया के एग्जाम्पल से समझो। देखो प्लेनेरिया मा-, ये लेफ्ट साइड में जो आपको दिखाई दे रहा है ये एक एनिमल है प्लेनेरिया। अब ये तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, ऊपर से, नीच, बीच से और लास्ट से, और हर पार्ट से एक अलग फुली मैच्योर प्लेनेरिया बन गया। This is called regeneration. देखो आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल और देता हूँ। आपने देखा होगा कि जो छिपकली होती है, छिपकली की पूंछ टूट भी जाती है तो वो दोबारा से उसकी पूंछ निकल आती है। ह्यूमन बींग्स में ऐसा नहीं होता। अगर आपका एक हाथ कट गया, मान के चलो, भगवान करे ऐसा ना हो, तो क्या होगा, वो दोबारा रीग्रो नहीं करेगा। Regeneration does not take place in you, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये है रीजनरेशन। अब मैंने यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बनाया है। क्वेश्चन मार्क क्यों बनाया है, सोचो सोचो, सोच लिया नहीं सोचा। तुम कहोगे सर रीजनरेशन के अंदर भी ये ब्रेकेज हो रहा है और नया एनिमल बन रहा है, और फ्रेगमेंटेशन के अंदर भी ब्रेकेज हो रहा है और नया मैच्योर एनिमल बन रहा है। So what is the basic difference क्या है रीजनरेशन में और फ्रेगमेंटेशन में अंतर क्या है, वो अंतर समझ लो। Fragmentation occurs when an organism literally breaks off from itself. The broken fragments of the organism grow into individual separate organism. क्या कह रहा है कि फ्रेगमेंटेशन तब होगा जब एक ऑर्गेनिज्म पूरी तरह से उसकी बॉडी का एक पूरा पार्ट टूट गया। समझ रहे हो? देखो ये एक लंबा सा पार्ट दिखाई दे रहा है, हर जगह से ये एक जैसा है, तब वो टूट गया। हर एक बॉडी में आपको वहाँ पे न्यूक्लियस गया, वो इस तरह से गया और वो इस तरह से डिवाइड हो गया। लेकिन अगर आप रीजनरेशन में देख रहे हो तो ऊपर देखो फेस फेस ऊपर गया, मुंह उसका जहां आपको आंख आंख सी दिखाई दे रही है, बीच वाला हिस्सा अलग गया और लास्ट में पूंछ वाला हिस्सा अलग गया, लेकिन फिर भी तीनों हिस्सों से अलग-अलग वो ही एनिमल दोबारा रिक्रिएट हो गया। सो I hope कि आपको समझ में आ रहा है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। तो रीजनरेशन में और फ्रेगमेंटेशन में यही अंतर है। देख लो, <coughs> सॉरी, फ्रेगमेंटेशन के अंदर पूरा का पूरा बिल्कुल वो डिवाइड हुआ उस तरह से बने, लेकिन यहाँ पे तीन अलग-अलग हिस्से हुए हैं और जो तीन अलग-अलग हिस्से हुए हैं उनमें अलग-अलग पार्ट था बॉडी का, लेकिन फिर भी वो फाइनली रीजनरेट हो जाता है। ठीक है, तो रीजनरेशन तक अब हमने पढ़ लिया और अब हम पढ़ेंगे फाइनली वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, जो कि है last part. Vegetative propagation refers to formation of new plants from, बताओ चलो इसका आंसर तुम दो, ये तुमने सिक्स सेवन्थ एट्थ में पढ़ा होगा कि वेजिटेटिव पार्ट्स क्या होते हैं। ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा आंसर, चलो तुम बताओ, सोच लिया? चलो मैं आपको इसका आंसर दिखाता हूँ। इसका आंसर है D, stem, roots and leaves. तो वेजिटेटिव पार्ट क्या है किसी भी प्लांट का? स्टेम है, रूट है और लीव्स है। ठीक है, अब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होता क्या है? Vegetative propagation is an asexual method of plant reproduction that occurs in its leaves. जो इसकी लीव्स, लीव्स की वजह से हो, रूट्स की वजह से हो, स्टेम की वजह से हो। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग जो फार्मिंग करते हैं या घरों में प्लांट लगाते हैं, उन्होंने क्या किया, एक प्लांट की एक कलम तोड़ी और उसे दूसरे गमले में लगा दिया, वहाँ पे पानी वगैरह दे दिया, खाद वगैरह डाल दिया और वहाँ से एक दूसरा प्लांट जनरेट हो गया। मतलब जड़ सहित नहीं लगाया पौधे को। So this is called vegetative propagation. और यहाँ पे मेरा नंबर है। दूसरा आपने देखा होगा रोज़, ठीक है, जो कि तुम फरवरी में देते हो, आ, रोज़ की भी आप एक कलम काट लीजिए, उस कलम को आप दूसरे प्लांट, आ, दूसरे गमले में लगा दो, फेवरेबल कंडीशन दे दो, वहाँ से एक नया पौधा उग आएगा। So natural vegetative propagation occurs when an axillary buds grows into a lateral shoot and develops its own shoot. एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, ये दोनों क्विज, ये वाला और ये वाला जो मैंने दिखाए, ये है आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। बच्चा कहेगा सर आर्टिफिशियल से क्या कहना चाहते हो? आर्टिफिशियल का मतलब ये हमने किया है, ये प्लांट खुद नहीं कटा, प्लांट की जो कलम है रोज़ की वो खुद कट के दूसरे गमले में नहीं गई, वो हमने करी है, मतलब हमने एक्सटर्नल फोर्स दिया है बाहर से। लेकिन ये नेचुरली भी होता है। नेचुरली कैसे होता है? यहाँ पे आपको एक प्लांट दिखाई दे रहा है, ठीक है, प्लांट का ही एक हिस्सा जिसे हम रनर कहते हैं वो आगे बढ़ा, और जैसे ही वो आगे बढ़ा, जब जहाँ पे उसे बढ़िया कंडीशन मिली, थोड़ा सा हिस्सा छोड़ के, थोड़ा सा स्पेस छोड़ के, वहाँ से उसकी दोबारा से रूट्स निकलने लगती हैं और नया प्लांट दोबारा उगाता है। देख रहे हो आपको, फर्स्ट से सेकंड बना और सेकंड से थर्ड बना। So this is natural vegetative propagation. अच्छा, आपने देखा होगा घर में अगर आलू वगैरह काफ़ी दिन तक रखा रहे तो उसके अंदर से भी थोड़ी-थोड़ी लीफी स्ट्रक्चर्स टाइप्स निकलने लगते हैं, ठीक है। जब आलू को बोया जाता है तो यही मेथड सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये आपने सेवन्थ एट्थ में पढ़ा होगा। हर आई से ये जो छोटे-छोटे निशान है, ये जो दिख रहा है आपको, ये नीचे आई, मान के चलो एक आलू के अंदर दस ऐसे हिस्से हैं जिसके अंदर ये आई वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है। आपने एक आलू से दस टुकड़े निकाल लिए इस तरह के और उन्हें दस टुकड़ों को अलग-अलग ज़मीन में जब गाड़ दिया, तो क्या होगा, कुछ टाइम बाद हर छोटे टुकड़े से एक नया आलू बन जाएगा। So this is called vegetative propagation. इसके अलावा जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन है वो लीफ से भी हो सकता है, रूट से भी देख लिया अभी हमने। और अब जैसे बेगोनिया और ब्रायोफिलम की बात करूं, ये एग्जाम्पल है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन बाय लीव्स के। बच्चा कहेगा सर ढंग से समझाओ, ये देखो इसमें क्या होता है, लीफ के ही हिस्से पे दूसरी जो छोटी-छोटी लीव्स हैं वो निकलने लगती हैं और वो साइज़ में ग्रो करने लगती हैं। कुछ टाइम बाद ये लीफ से गिर जाती हैं और गिरने के बाद अगर इन्हें अच्छी कंडीशन मिल जाए ज़मीन पे तो वहीं से एक नया पौधा निकल के आ जाता है। ठीक है, अब तुम्हारे लिए लास्ट क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ मेरे भाई। Bryophyllum can be propagated vegetatively, stem, leaf, root या फ्लावर, फ्लावर। ठीक है, इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे और मुझे ये ज़रूर बताओगे पार्ट 1 की तरह आपको पार्ट 2 अच्छा लगा या नहीं लगा, और क्या आपको पार्ट 3 का बेसब्री से इंतज़ार है या नहीं। अगर English Baba चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ आपसे पार्ट 3 में। बाय।